अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज जी फाइव के साथ बिलकुल फ्री नालाइक कहेंगा, बिल्ट! लेकन ऐसा नहीं होने दूँगा मैं, अब मुझे खुद ही सब पुछ करना होगा मॉम भून, अच्यों कम्रेमिंगे लोग है अब आता हुआ अच्यों कर दो मॉम रिषी क्या अधाथ अभुतर? क्या कहना चाहते है वुच ऐसा है, दादी जिए मुझे आप सब को बता देना चाहे था लेकिन मैं रहाँ किसी को नी बता एक सिगन, इवन आइक बलीव इस मॉम रिषी भाई, क्या आपको छुपा सकते हो हम लोगों से वह भी फैमिली से क्या आयोश छुपा अच्छी बात रुको रिषी दी कितनी अच्छी बात मीना गावालों ने तेरा साथ दिया वह लो कितने अच्छी है अच्छी बात नहीं है शालू अब वो जमिंदार पतनी गावालों के साथ क्या करेगा बदला लेने के लिए जो कुछ भी हुआ था ये मेरी परेशानी थी मेरी लडाई थी मेरा नीजी मामला था एह देख लेती ना गावालों को तकलीफ लेने के क्या ज़ुरह थी रुठी में आके वो जावे वो जावालों नहीं शिताबनी देदी अब भता नहीं बदला लेने के-लिए वो जावळों के साथ क्या करेगा ती वो कुछ भी नहीं करेगा वू सिर्व बड़ी बात ये करता है जो हो ना बिलकुल सही हुआ शालू, नहीं तू नहीं समझ रही है, मुझ पर कोई तकलीफ हैगी ना तो मैं मुकाबला कर सकती हूँ, बल्कि करूंगी, लेकिन गाउवालों पर कोई तकलीफ नहीं आने दे सकती हूँ, यह ना जाके गाउवालों से ही बात करती है अधिवदी तु मेरी बात नहीं समझ रही है, मैं बहुती हो पन्चायाइद जब तु एक शालू को नहीं समझा पारी है, तो इतने सारे गांवालों को कैसे समझा पाएगी येकिन दादी बात करने हैं जो भी हो रहा है न, अच्छा हो रहा है और सब रब की मर्जी से हो रहा है तु बिल्कुल चिंता मत कर, गांवाले सब समाल लेंगे और ये जमिदार है न, ये कुछ भी नहीं कर पाएगा नई, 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 इस लक्ष्मी को तो मैं नहीं छोड़ूँगा पहले इसे अपना बनाऊँगा, फिर उसकी जमीन हड़पूँगा फिर उसे बीच चुराहे ले जाकर, खड़ा कर दूँगा उसकी वज़ा से सारे गाओं के सामने मेरी बेज़ती हुई है इसका बदला तो मैं लेकर रहा हुआ तुम्हें कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, हम बताते हैं ये धोका हमारे साथ हो है, हम सब के साथ हो है, तो हम बताते हैं हम सबको बताते हैं कि इन दोनों ने क्या किया है मतलब मलिश्का? हाँ, मलिश्का ने भी इन दोनों ने शादी तो की हम सब के सामने फेरे भी लिये रिशी ने मलिश्का की मांग में सिंदूर भी डाला और मलिश्का ने भी मंगल सूत्र पहना लेकिन सच्चा ये है कि इन दोनों के बीच शादी वाला कोई रिष्टा है ही नहीं। इतने साल हो गए इन दोनों की शादी को, लेकिन पती-पत्नी जैसा रिष्टा इन दोनों के बीच में है ही नहीं। कर दो कि तुम तु दूसरी शादी बी नहीं करना जाते थे लेकिन तुमने मलिश्हा से सादी ही हमें लगा धीरे धीरे तुम दोनों के बीद सब कुछ ठीक हो जाएगा तुमने हमें गलत साबित किया, Rishi. लेकिन, Rishi, तुम तो अभी तक अपने अठीत में ही अजी हुआ है हमिसे लग रहा है कि तुम लख्षमी को भूले ही नही हो नहीं भूला झाज़ा हुआ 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 है महाम कर लो जुए अभी तक। खोकले होए थी, ऐसा फिल कर रहा था जैसे कुछ बचा ही निया लाइफ में अज़ा था, अंतिरा चागया था माँ लेकिन जब से रोवन आया ना लाइफ में मा तब से सब बतल किया जब रोवन को फर्स तेम देगा था तब से यह फिल कर रहा था कि बस अभी यह लाइफ है रोवन चाहिए उसके लावा कुछ नहीं चाहिए लेकिन एंजियो वाले सिंगल पेरिंट को परमिशन नहीं दे थे अगर बच्चे की अच्छी परवरिश करनी है तो मा और बाप दोनों उने चाहिए उसकी परवरिश के लिए बहुत चुड़ाव हो गया था रोवन के लि देखिए मैं आपसे रिक्वेस्स कर रहा हूँ प्लीज एक बार मेरी बात समझ नहीं कोचिश कीज़े अर्य आप बिना सुने कैसे मना कर सकते है मैंने पूरा प्रोसीजर आपको समझाया है कैसे लोग है क्या हो गया क्यो परिशान हो इतना आप सब ठीक है कुछ ठीक में मेरी लाइफ बन चुका है वह मेरा सुकून है मैं इसके बिना अपनी लाइफ इमाजन नहीं कर सकता हूँ पर इह लोग समझ दे को तयार नहीं है फोन शी रिशी प्लीज रिलाक्स काम डाउन पहले मुझे यह बता हुआ क्या क्या एक बात करने से वहनों क्यों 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 कि सिंगल परेंट एक बच्चे को अडॉप नहीं कर सकता है अगर अडॉप करना है बच्चे को तो शादी शुदा होना चीए इंसान मा और बाप तोनों नहीं चीए उसके अच्छी परवर रिश्किले तो चैनुईनली प्रवल्म है प्रवल्म है मलिश्का लेकिन हर तरीक मैं शादी करने के लिए रडी हो तुमसे मुझससगि करो के तो रोहन को हमेशा अपने पास रख पाओगे उसा अडॉप कर पाओगे लीगली तो बोलो करो कि मुझससगि सादी रोहन के अवी अबे कुछ प्लान सोचो तुम लोग, सारे गाउं के सामने मेरी इस्जत कई है, मुझे बदला लेना है बदला, और उस इस्जत को वापस लाना है, कुछ सोचो गधो, सोचो, सोचो, सोचता हूँ, भाई कुछ बढ़िया सोचता हूँ, अरे क्या कर रहा है, देखके चलना, स प्रके कहा हूँ, उसकी वाला, यह उस्जत कर रहा है, अब है, गलती तेरी है तू मेरी सोचंवाली तब तक सोचना जब तक आन आ जाये वनना इसी लाइन पे चल कर बाहर निकल जाओ इस बार कुछ ऐसा सोचते हैं कि इस बार लक्षमी भापी सिर्फ आप सही है, ऐसा ही सोचो तो एक काम करो, इधर बैटो और तुम इधर बैटो और जब तक कोई आइडिया दिमाग में ना आ जाये जिससे लक्षमी मेरी बनेगी तब तक यहां से उठना मत और मैं सोचता हूँ कि इसका क्या करना है हाँ, हम तुम्हें माफ नहीं कर सकते क्योंकि हमें लगा था कि धीरे धीरे तुम्हारे और मलिशका के बीच सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन तुमने मलिशका के साथ इस रिष्टे में सिर्फ और सिर्फ ना इनसाफी की है